Hello friends, welcome to my channel Tech and Investment. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि आप अपने MI TV 4A Pro में, mi tv में या किसी भी mi tv में factory data reset कैसे कर सकते हैं। factory data reset करने का कब ज़रूरत पड़ता है, या आप ये कह सकते हैं कि आप अपने mi tv के स्पीड को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड, इन सारी बातों पे इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आप वीडियो पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, Tech And Investment चैनल को, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए आगे बात करते हैं कि आप अपने mi tv को factory data reset कैसे कर सकते हैं। क्या factory data reset करने से आपका ऐप वगैरह रिस्टोर हो सकता है कि नहीं, ये सारी बातों पे इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि factory data reset करने के पहले आप क्या-क्या कर सकते हैं ताकि आपका जो डाटा डिलीट हो जाता है, आपको फिर से इंस्टॉल करना पड़ता है, वो ना करना पड़े। अगर उससे आपका टीवी में के स्पीड में इजाफा होता है या इंक्रीमेंट होता है तो आपको factory data reset करने का कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत काफ़ी दिन हो गया MI TV 4A Pro में कोई किसी भी तरह का अपडेट नहीं आया है। अपडेट ना आने के वजह से या ऐप ज़्यादा स्टोर होने के वजह से कभी-कभी लैग का प्रॉब्लम आता है, तो उससे निपटने के लिए हमें क्या-क्या करना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं टीवी के स्क्रीन में। सबसे पहले बात करते हैं कि आप अपने टीवी को इंक्रीज़ करने के लिए factory data reset करने से पहले आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं टीवी के स्क्रीन में और आपको थोड़ा सा क्लोजअप व्यू दिखाते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले तो आपको अपने टीवी को स्क्रीन को ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको खोजना है टीवी मैनेजर। जी हाँ फ्रेंड्स, टीवी मैनेजर एक ऐसा ऐप है जिससे आप अपने टीवी के ऐप को मैनेज कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ का ऑप्शन दिया हुआ है। ऑप्टिमाइज़ करने से आपका मेमोरी बूस्ट होता है, जो ट्रेसिंग फाइल है वो डिलीट होता है, और जो प्रोसेस है, बैकग्राउंड प्रोसेस चलता रहता है वो भी एंड हो जाता है। तो आप देख सकते हैं ended process, memory uses 43%, trash 2.8, 6 M B, running apps 24। तो यहाँ से आप ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। तो ऑप्टिमाइज़ आप करेंगे तो बूस्टिंग मेमोरी हो जाएगा, डिलीटिंग ट्रैश होगा, एंडिंग प्रोसेस। यहाँ पे आप देख सकते हैं freed up memory 253 M B, deleting deleted trash 2 M B, running apps 24। तो यहाँ पे आप मेमोरी भी बूस्ट कर सकते हैं। जितने भी ऐप आपके बैकग्राउंड में चल रहे होंगे वो सब मेमोरी बूस्ट हो जाएगा। Freed up memory 133 M B boosted successfully. तो अब चलिए अब ये बैक कर लेते हैं। यहाँ पे क्लीनर भी है, आप क्लीन भी कर सकते हैं, स्कैनिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये सब करने के बाद भी अगर आपका टीवी fast नहीं चलता है या कुछ दिक्कत होता है, तब आप लास्ट में जाके factory data reset कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने ओके कर दिया। यहाँ से आप डाटा यूजेस भी चेक कर सकते हैं, कौन से ऐप में आपने कितना डाटा यूज़ किया है। उसके बाद फ्रेंड्स एक ऑप्शन और है, आप अपने mi tv के स्पीड को बढ़ाने के लिए, उसके लिए आपको Setting में आना पड़ेगा। Setting में आने के बाद आपको डिवाइस प्रेफरेंस में आना पड़ेगा, फिर अबाउट में आना पड़ेगा। अबाउट में आने के बाद बिल्ड को आपको सिक्स सेवन बार प्रेस करना पड़ेगा, तो आपका डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा तो उसके, उससे आप क्या कर सकते हैं उसके बारे में आगे बात करते हैं। ये डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो गया है, इसको आप क्लिक कर दीजिए। सबसे नीचे ऑप्शन में आ जाइए तो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, <clears throat> यहाँ पे स्टैंडर्ड लिमिट सेट है। आप जो है नो बैकग्राउंड प्रोसेस नहीं, एट मोस्ट वन प्रोसेस आप क्लिक कर दीजिए तो आपका स्पीड जो है टीवी का वो fast हो जाएगा। ये करके भी आप पहले चेक कर लीजिए, उसके बाद जो है अगर इससे भी आपका टीवी fast नहीं होता है तब जो है आप आगे बढ़िएगा। उसके बाद अगर आपका ऐप अगर ठीक से नहीं चलता है या लैग होता है ऐप, तो factory data reset करने के पहले आप जो है एक काम और कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर में जाने के बाद गूगल प्ले स्टोर आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको मैनेज ऐप एंड गेम्स में आना है। मैनेज ऐप एंड गेम्स में आने के बाद अपडेट करना है। जितने भी आपके ऐप हैं वो सब आपको अपडेट कर लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, जितने भी ऐप हैं सब अपडेट कर लीजिए, तो इससे आपका जो ऐप का लैगिंग का प्रॉब्लम है वो कम हो जाएगा, fast रन करेगा, जिससे आपके टीवी का परफॉर्मेंस काफ़ी तेज़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये तो रहा factory data reset करने के पहले ये सारी बातें हैं। उसके बाद आप आज अभी बात करते हैं factory data reset होता कहाँ से है। उसके लिए आपको Setting में जाना पड़ेगा। Setting में जाने के बाद डिवाइस प्रेफरेंस में जाना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे reset करना है। तो this will erase all data from your device internal storage including your Google account, system and app data and setting and downloaded app. तो फ्रेंड्स reset करने पे आपका सारा डाटा इरेज हो जाएगा, गूगल अकाउंट इरेज हो जाएगा, आपने जितने भी ऐप डाउनलोड किए हैं वो भी डिलीट हो जाएंगे। आपको फिर से पूरा टीवी का सेटअप करना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए अगर आपका पहले हमने जो बताया है वो सब अगर आ, <clears throat> से आपका टीवी fast हो जाता है तो reset करने का ज़रूरत नहीं है, और फिर भी नहीं होता है तो यहाँ से आप reset कर सकते हैं। reset करके जितने भी रिक्वायर्ड ऐप है आपको फिर से प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड करके आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो please tech and investment channel को सपोर्ट करिएगा, सब्सक्राइब करके सपोर्ट करिए फ्रेंड्स। सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते। Okay friends, see you next video, तब तक के लिए बाय बाय।